नमस्कार, मैं हूं sukriti roy Chatterjee और Boldsky में आप सभी का स्वागत है। चीनी और मिश्री दोनों ही आपके खाने का स्वाद बढ़ाते हैं। मिश्री चीनी का रिफाइंड रूप होता है। ये चीनी की अपेक्षा ज्यादा फायदेमंद होती है। चीनी को बनाने के लिए कई तरह के रसायनों का इस्तेमाल किया जाता है, बल्कि मिश्री गन्ने से प्राप्त पूरी तरह से प्राकृतिक उत्पाद है। चीनी के सेवन से रक्त में ग्लूकोज का स्तर बढ़ता है, वहीं मिश्री के सेवन से शरीर में विटामिन और मिनरल्स मिलने के साथ साथ ग्लूकोज का स्तर भी नियंत्रित रहता है। चीनी की बजाय मिश्री के सेवन से गले की खराश या खांसी होने पर खा सकते हैं। चीनी से डिप्रेशन और तनाव बढ़ सकता है, जबकि मिश्री और इलायची के सेवन से तनाव और अवसाद को कम करने में मदद मिलती है। चीनी के सेवन से आपका वजन तेजी से बढ़ता है, जबकि मिश्री का इस्तेमाल करने से आपका वजन भी संतुलित रहता है। इसके अलावा स्तनपान करने वाली माओ को भी मिश्री के सेवन की सलाह दी जाती है, जिससे उनका स्वास्थ्य भी सही रहे और बच्चे पर भी कोई बुरा असर ना पड़े। बता दें कि मिश्री को आंवला चूर्ण में मिलाकर खाने से सिरदर्द की समस्या में काफी आराम मिलता है और इम्यूनिटी बढ़ाने में भी मददगार होता है। मिश्री को मुंह में दबाकर रखने से गले की खराश और खांसी में राहत मिलती है। वहीं मिश्री और इलायची को खाने से मुंह के छालों में भी काफी आराम मिलता है। अच्छी नींद के लिए आप रात में मिश्री को दूध में मिलाकर पी सकते हैं, इससे रात को अच्छी नींद आती है। वहीं दूध में केसर और मिश्री मिलाकर पीने से एनर्जी और एक्टिवनेस आती है, साथ ही ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा रहता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।